हाय गाइज़, कैसे आप लोग? आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और खुश होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको सिखाएंगे कि आप अपना phone pe account kaise bana सकते हैं, यानी कि फर्स्ट बार आप फ़ोन पे लॉगिन कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर अभी तक आप फ़ोन पे पर अपना अकाउंट नहीं बनाए हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक देख लेते हैं तो आप बहुत ही आसानी से आप अपना phone pe account बना सकते हैं। तो आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारी चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि इस चैनल पर जैसे ही कोई न्यू नॉलेजेबल वीडियो अपलोड करे तो आपसे मिस ना हो। दोस्तों, अगर आप पहले से फ़ोनपे इंस्टॉल किए हुए हैं तो सबसे पहले आपको उस फ़ोनपे को अनइंस्टॉल कर देना है। जैसा कि यहाँ पर आप क्लिक करके रखेंगे और यहाँ ऐप इन्फो पर जा कर के आपको यहाँ से अनइंस्टॉल कर देना है। अनइंस्टॉल करने के बाद दोस्तों फिर से आपको इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, वहाँ से आपको इसे अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद इसे ओपन करना है। जैसे ही ओपन करते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा, जैसा कि यहाँ पर आप देख रहे हैं। यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर इनपुट करना है। तो दोस्तों, मैं आपको सजेस्ट करूँगा यहाँ पर आप वह मोबाइल नंबर दीजिए जो मोबाइल नंबर आपका बैंक अकाउंट से लिंक हो, क्योंकि दोस्तों अगर आप यहाँ पर कोई भी नंबर से अपना अकाउंट बना लेते हैं तो आपको फिर बैंक अकाउंट ऐड करने में दिक्कतें हो सकती है। तो आपको यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट जो नंबर से ऐड है वो नंबर यहाँ आपको इनपुट कर देना है। तो चलिए यहाँ हम अपना मोबाइल नंबर डाल देते हैं। इनपुट करने के बाद जैसे ही मोबाइल नंबर आप यहाँ पर डालते हैं दोस्तों, उसके बाद यहाँ आपको नीचे प्रोसीड का ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है और जैसे ही प्रोसीड पर क्लिक करते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों 4 डिजिट पासवर्ड। तो आपके पास तो अभी कोई पासवर्ड है नहीं, फिर आप इसे कैसे लॉगिन कर पाएंगे। तो आपको यहाँ नीचे अदर लॉगिन ऑप्शन का एक ऑप्शन आ जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और जैसे ही क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं लॉगिन विथ ओटीपी। अब आपको इस पर क्लिक कर देना है और जैसे ही यहाँ पर क्लिक करते हैं आपके नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगा। तो यहाँ पर चलिए हम वेट कर लेते हैं 2-4 सेकंड। जैसे ही वेट करते हैं, वेट करने के बाद आपके नंबर पर जो ओटीपी आएगा उस ओटीपी को आपको सिंपली यहाँ पर इनपुट कर देना है। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे नंबर पर ओटीपी आ चुका है। तो चलिए इस ओटीपी को हम यहाँ पर इनपुट कर लेते हैं। जैसा कि यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं हम अपना ओटीपी भी डाल चुके हैं। ओटीपी डालने के बाद अब आपको यहाँ नीचे वेरीफाई पर क्लिक कर देना है और जैसे ही वेरीफाई पर क्लिक करते हैं, वेरीफाई पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर जो भी परमिशन मांगेंगे वो परमिशन को आपको यहाँ सिंपली अलो कर देना है। तो चलिए यहाँ पर मेरा जो भी है अलो कर दिया है। अगर आप चाहे तो यहाँ पर इसे प्रोटेक्ट योर अकाउंट कर सकते हैं, यानी कि स्क्रीन लॉक इनेबल कर सकते हैं। तो चलिए हम इसे अभी इनेबल नहीं करते हैं तो डू इट लेटर कर देते हैं।
इस तरीका से यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब आपको अपनी प्रोफाइल पर क्लिक कर देना और क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये मेरा अकाउंट बन चुका है। तो इस तरीक़ा से आप भी अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आप बहुत ही आसानी से phone pe account बना पाएंगे। मिलते हैं दोस्तों फिर से नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक्स, जय हिंद।